तो इधर देखिए my dear students, आपको यहाँ पर क्लियर होगा, ठीक है। तो अब हम लोग बात क्या कर रहे थे, ये जो इक्विलेटरल ट्रायंगल प्लेन है एफसीसी लैटिस में, इसकी बात कर रहे थे ना, इस पे कितने इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम्स आएंगे इस प्लेन पे, हम प्लेनर डेंसिटी निकाल रहे थे, याद है। तो क्या आएगा, आपको क्या लगता है इसके कॉरस्पॉन्डिंग कितना कंट्रीब्यूशन होता है, 60 डिवाइड बाय 360 डिग्री, समझे, 60 डिग्री डिवाइड बाय 360 डिग्री। अब my dear वो वन बाई एट वाला कंसेप्ट नहीं है, वो तो थ्री डायमेंशन में था, ये टू डायमेंशन की बात हो रही है। तो 60 बाई 360 इंटू ऐसे कितने एटम्स है, 1 2 3, ठीक है। इधर देखो यार, 1 2 3, आप समझे। तो 60 बाई 360 मतलब वन बाई सिक्स कॉन्ट्रीब्यूशन होगा इस वाले का, इस प्लेन पे, इंटू थ्री, तो कितना हो जाएगा three by six half plus ये जो तीन एटम्स है ये आधे इस प्लेन पे है, आधे, तो half into what three, three by two, तो half plus three by two that is two, right. और इस इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया कहते हैं root three by four into side का square, so root three by four root two A का square that is this much. तो अब आप निकाल लेंगे प्लेनर डेंसिटी, ओके। अच्छा my dear, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट गौर करने वाली क्या है कि बीसीसी लैटिस को देखना, ये उसमें ये वाला जो प्लेन है ना, कौन सा प्लेन कह रहा हूँ, ये वाला इक्विलेटरल ट्रायंगल वाला जो प्लेन है ना, कौन सा प्लेन की बात करूं, जिसके तीनों इंटरसेप्ट 1 1 1 के बराबर है, मतलब जिसका मिलर इंडेक्स क्या है 1 1 1, ठीक है, ध्यान है, ओके, इसकी प्लेन की बात कर रहा हूं। तो मुझे एक बात बताओ, इस प्लेन पे क्या ये जो बॉडी सेंटर्ड एटम दिखाई दे रहा है, क्या ये भी टच करेगा क्या? हम्म, नहीं my dear, ये टच नहीं करेगा, ध्यान से, ठीक है। अच्छा ये कैसे पता करेंगे? In BCC structure 111 plane जो है does not intersect at the center of the body centered atom, hence body center atom should not be considered, है ना, should not be considered, ये ध्यान रखना, फॉर प्लेनर डेंसिटी, है ना, ऑन 111 प्लेन। तो मतलब 111 प्लेन जब भी आप लेते हैं, ये देखिए बीसीसी में 111 प्लेन लिया है, इसमें देखो ये वाला आइटम नहीं है, ये नहीं लिया है हमने, ठीक है। अच्छा अब ये पता कैसे चला, ये क्वेश्चन आ रहा होगा यार, पता कैसे चला है? तो देखो सिंपल फंडा है, अगर एटम इस प्लेन पे आता तो उस एटम के सेंटर से इस प्लेन से डिस्टेंस जीरो होती कि नहीं? बिल्कुल जीरो होती। अब देखो डिस्टेंस निकाला गया है 111 से, है ना, 111 प्लेन से, तो देखो A upon H square plus K square plus L square use किया तो क्या है ए बाई रूट थ्री, ठीक है। तो इसका मतलब जीरो तो नहीं है, ठीक है, इसका मतलब क्या है, जीरो नहीं है। हम्म, अरे बात समझे। अब देखो इसी चीज को ना, इसी चीज को अगर मुझे समझना है तो मुझे इसको ऐसे देखना है जैसे कि मतलब ये जो प्लेन है ना, ये प्लेन लाइन नजर आए, ठीक है, ये प्लेन जो है ये लाइन नजर आए, तो मुझे इसको ऐसे देखना पड़ेगा, ठीक है, इस व्यू में।
मतलब कुल मिला के जो वन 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 प्लेन है वो लाइन नजर आ जाए। तो देखो ये इस तरीके से दिखाई देगा, ये वन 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 प्लेन इस तरीके से लाइन है, ये कौन सा है, ये एंड सेंटर्ड एटम है, ठीक है, और ये बॉडी सेंटर्ड एटम है। और मैंने आपको बताया बीसीसी में जो बॉडी सेंटर्ड एटम होता है वो आठों एटम्स उसे टच करते हैं, तो ये इससे टच करेगा, लेकिन ये जो वन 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 प्लेन है ना ये एग्जैक्टली इससे सेंटर से नहीं गुजरेगा। अरे यार बात समझ आई, ठीक है। So there will be zero contribution, there will be no, in fact one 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 कहीं यहाँ होगा, मतलब मैं आपको बताऊँ कहीं यहाँ होगा, ये, ये थोड़ा डिस्टेंस कम है क्योंकि जो डिस्टेंस है 1.33 टाइम्स आर है ना, मतलब it is greater than R. अगर ये ग्रेटर देन आर है तो रेडियस से बड़ी होनी चाहिए ना डिस्टेंस, तो दिस डिस्टेंस, कहने का मतलब ये जो डिस्टेंस है ना that should be greater than R, that is 1.33 R है ना। अरे बात समझ आई, एटम का कंट्रीब्यूशन क्यों नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है। I hope it's clear. So therefore planar density on different planes are different, means number of atoms per unit per unit area of the plane is different, because planar density क्या होती है, number of at-, effective atoms in a plane upon area of that plane. So that implies number of bond per, per plane is different. So therefore क्या होगा, again properties will change, क्योंकि अगर planar density my dear different है तो उस हिसाब से क्या होगा, इफेक्टिव जो बॉन्ड होगा पर यूनिट एटम वो डिफरेंट है, तो इस हिसाब से क्या है प्रॉपर्टी भी चेंज होगी as plane changes. So therefore crystalline unit cells are anisotropic, ठीक है। यहाँ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात निकल के आ रही है कि भले ही अगर पूरा मटेरियल ओवरऑल क्रिस्टलाइन है, ठीक है, लेकिन तब भी अगर आप एक प्लेन को कंसिडर करें, देखो क्रिस्टलाइन प्लेन जो होता है, प्लेग प्लेन, वो एनाइसोट्रोपिक होता है। देखो एक तरफ इस प्लेन को देखो आप, ऊपर वाले प्लेन को, तो यहाँ पर इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, one by four, one by four, one by four, one by four plus half, ठीक है। सो वन बाय फोर, ठीक है, इंटू फोर, वन, ठीक है, प्लस वन, नहीं प्लस हाफ नहीं होगा, प्लस वन होगा, क्योंकि तो पूरा पूरा सर्कल आ रहा है ना, मैं प्लेनर डेंसिटी बात कर रहा हूँ, तो दो होंगे ना इफेक्टिव एटम्स। जबकि अगर आप इस प्लेन की बात करें तो इस प्लेन में डिफरेंट है ना सिनेरियो, इस प्लेन में इस तरीके से है ना, ठीक है, जबकि बीसीसी के वन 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 प्लेन में सिनेरियो डिफरेंट है। तो इस तरीके से होगा क्रिस्टलाइन जो यूनिट होती है, crystalline unit cells are always anisotropic, crystalline unit cells are always anisotropic. Anisotropic क्यों होती है, एनाइसोट्रोपिक क्या होती है my dear, <coughs> which shows different properties at different directions. और डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट प्रॉपर्टी क्यों है, because there are, there we see what different different planar density as compare to different planes. और प्लेनर डेंसिटी नहीं, लीनियर डेंसिटी भी अगर हम बात करेंगे, linear density along a line होती है, प्लेनर डेंसिटी जैसे अलोंग अ प्लेन होती है, volume density in a volume होती है, ऐसी linear density along a line होती है। सो इस तरीके से क्या होता है, अनाइसोट्रोपी शो होती है हर मटेरियल के अंदर, ठीक है। So in crystal structure the planes having the highest value of planar density, बहुत ध्यान से सुनना, are known as closed packed planes, ठीक है, और व्हाट स्लिप प्लेन। तो जिनकी प्लेनर डेंसिटी सबसे ज्यादा होती है जिस प्लेन के कॉरस्पॉन्डिंग, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोज्ड पैक्ड प्लेन्स। जैसे कि बीसीसी में 110 है और एफसीसी में 111 है, क्लोज पैक्ड प्लेन, क्योंकि इसके अलावा सबसे ज्यादा प्लेनर डेंसिटी होती है। अब बात कर लेते हैं लीनियर डेंसिटी की, ठीक है। लीनियर डेंसिटी क्या बोलता है, on the other hand along a line number of effective atoms lying on a line upon length of the direction, बिल्कुल सही है। अब जैसे यहाँ पर लाइन की बात होगी, ठीक है, वही एग्जांपल ले लेते हैं वापस से, जैसे बीसीसी है ये एफसीसी है, लैटिक्स है। बीसीसी में अगर मैं बॉडी डायगोनल की बात करूं तो बॉडी डायगोनल के अलोंग कितने इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम्स हैं, half plus one plus half, अरे ठीक है, हम्म नहीं यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, ठीक है, यहाँ पे ऐसा नहीं होता है। देखो ध्यान से देखो, यहाँ पर नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स कैसे निकालेंगे, हैं, नंबर ऑफ एटम्स क्या होंगे, हाफ इंटू टू ही होगा, ठीक है। अब आपको लग रहा होगा यार ये कैसे हो गया, हम्म, नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स यहाँ पर क्लियर हुआ, हाफ इंटू टू कैसे हुआ। और इधर देखो, इधर इस प्लेन के अलोंग 100 के अलोंग क्या होगा, half into two that is one, यहाँ तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर कुछ मिस्टेक करी इन लोगों ने, प्लस क्या होगा वन, सो हाफ, क्योंकि इधर इसका कंट्रीब्यूशन तो हाफ ही है ना यार। देखो अब अपन लाइन की बात करें तो हाफ प्लस हाफ प्लस एक एटम इधर भी तो है ना यार, पता नहीं इसको क्यों खा गए, तो ये प्लस वन, तो इधर टू होगा यार, ठीक है, इधर क्या होगा two. I hope it's clear, ठीक है, इसको करेक्टिफाई कर लेना, ठीक है। ऐसे ही 110, 110 का निकाल सकते हो फॉर बीसीसी एफसीसी, 111 का निकाल सकते हो, बट ध्यान रखना इस बार ये मिलर इंडिस है for line, for a line vector, ठीक है, ठीक है। तो यूनिट सेल जो होता है, इससे हमने क्या सीखा कि जैसे जैसे हमने प्लेन चेंज किया तो उसके अलोंग क्या होगी, प्लेनर डेंसिटी चेंज हुई, ऐसे ही लाइन के अलोंग हमने चेंज किया तो लाइन डेंसिटी चेंज हुई। तो यूनिट सेल जो होता है have both planar anisotropy and linear anisotropy, ठीक है। अच्छा my dear, एक चीज और बताना चाहूंगा, जो मैंने क्लोज पैक्ड प्लेन बोला जिसके अलोंग प्लेनर डेंसिटी सबसे ज्यादा होती है, उस क्लोज पैक्ड प्लेन को ही हम लोग स्लिप प्लेन का भी नाम देते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है स्लिप प्लेन। और my dear ये वही जगह है, ये वही प्लेन है जिसके अक्रॉस स्लिपेज का सबसे ज्यादा चांस होता है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि मैंने आपको बताया स्लिपेज वही होता है जहां पर वॉइड्स कम होते हैं। भाई जहां पर वॉइड्स कम होते हैं वहां पर स्लिपेज ज्यादा होगा, क्योंकि voids also act as discontinuity towards the movement of atoms, है ना। अरे है कि नहीं बात, ये सब बातें कही थी मैंने।
आई होप आपको यहाँ तक क्लियर है चीजें कि नहीं, राइट? ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, स्लिप प्लेन का नाम देते हैं। चलिए यहाँ तक हो गया था, अब आगे देखते हैं इन Crystal Structure क्या होता है, the direction having the highest value of linear density. ठीक है, जैसे हमने प्लेन के अलोंग बात किया था, क्या होता है, क्लोज्ड पैक्ड प्लेन या फिर स्लिप प्लेन। ऐसे ही क्या होता है, लाइन के अलोंग अगर जो पैकिंग एफिशिएंसी अगर ज्यादा है, अगर लाइन के अलोंग जो है लीनियर डेंसिटी ज्यादा है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोज्ड पैक्ड क्या डायरेक्शन, क्या बोलेंगे, क्लोज्ड पैक्ड डायरेक्शन। ठीक है, now combination of closed packed direction and closed packed plane. ठीक है, combination of closed packed plane, closed packed direction, that is plane या फिर स्लिप प्लेन भी बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, नंबर ऑफ स्लिप सिस्टम। तो number of slip system consist of both slip plane and slip direction. ठीक है, अच्छी बात क्या है my dear, more number of slip systems, if there are more number of slip system मतलब ज्यादा टेंडेंसी होती है स्लिप होने की, मतलब more the movement of atom will take place. So therefore क्या लगता है आपको, that material can be drawn into wires और नॉट. सो उसका मतलब क्या हुआ, क्या उसकी डक्टिलिटी हाई होगी? बिल्कुल। तो माय डियर जनरली देखा गया है कि the more number of slip system leads to ductility, is an index of ductility. ठीक है, but there are other factors also जो डक्टिलिटी को इन्फ्लुएंस करते हैं, सिर्फ यही नहीं है। ठीक है, राइट। सो स्लिप क्या है, slip is a mechanism of permanent deformation. ठीक है, स्लिप क्या होता है, at low pressure, when we are applying low pressure stress and low temperature, ठीक है, when we are applying what, shear load, तो ऐसे मौके पे, ऐसे मौके पे क्या होता है, मूवमेंट ऑफ एटम्स और movement of grains takes place, है ना, and specially along the slip planes या slip direction there is a more chance, है ना। तो more number of slip system is there, more chance of permanent deformation because less number of voids, so therefore material will have more ductility. ये जनरली होता है। ठीक है, स्लिप होगा, जितना ज्यादा स्लिप होगा माय डियर उतना ही क्या होगा, मूवमेंट ऑफ डिसलोकेशन। ये डिसलोकेशन भी आपको बताऊंगा। देखो कोई भी मटेरियल मैंने आपको पहले ही बताया परफेक्ट नहीं होता है, there are certain imperfections in the materials, है ना, ऑलवेज हम पढ़ेंगे इंपरफेक्शंस के बारे में, तो उसमें होते हैं कई सारे डिसलोकेशंस, मिलियंस ऑफ नंबर्स में डिसलोकेशन प्रेजेंट हो गए। अभी होते क्या है वो आगे बात करेंगे। So this will create a movement of group of atoms and therefore, ठीक है, क्या होगा इससे, डक्टिलिटी ज्यादा होगी। हम्म, सो क्या होगा, इन क्लोज्ड पैक्ड डायरेक्शन या प्लेन जिसमें डेंसिटी होती है ज्यादा, इंटरएटॉमिक डिस्टेंस होती है कम, तो उसमें माय डियर वर्क डन जो रिक्वायर्ड होता है वो होता है कम। ऐसा क्यों होता है माय डियर, क्योंकि वर्क डन क्या होता है, force into distance, distance between the two atoms, है ना, that is also called as bond length you can say. तो अगर ये कम होगा माय डियर तो आपको वर्क रिक्वायरमेंट कम होगा कि नहीं होगा? होगा, अरे होगा, ठीक है।
So more the number of slip system more the ductility. तो माय डियर आपको जान के हैरानी होगी कि आपको पता है सर नंबर ऑफ स्लिप सिस्टम्स किसमें ज्यादा होते हैं? देखो कौन मटेरियल ज्यादा डक्टाइल है, अभी क्या बताया थोड़ी देर कुछ टाइम कुछ वीडियोस पहले, बिल्कुल डक्टाइल मटेरियल कौन कौन से होते हैं, मोस्टली जो एफसीसी होते हैं। तो क्या होना चाहिए था, एफसीसी के नंबर ऑफ स्लिप सिस्टम ज्यादा होने चाहिए, बट माय डियर मैं आपको पहले ही बता दूँ क्योंकि एफसीसी की पैकिंग फैक्टर ज्यादा, मतलब वहां पर नंबर ऑफ स्लिप सिस्टम ज्यादा, तो नंबर ऑफ स्लिप सिस्टम होना चाहिए था, बट उल्टा होता है, number of slip system BCC structure में ज्यादा होता है, ठीक है, क्योंकि स्लिप सिस्टम दोनों उसमें दोनों होते हैं, लीनियर के अलोंग भी और प्लेन के अलोंग भी, planar density as well as linear density, है ना। तो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, ये आयरनी है। आयरनी क्या है कि बीसीसी के नंबर ऑफ स्लिप सिस्टम ज्यादा होते हैं, ये देखा गया है, ठीक है, ऐसे नहीं बोल रहे हैं, ये ऑब्जर्वेशन है। लेकिन माय डियर फिर आप बोलोगे अरे ये क्या बात हो गई, बीसीसी तो ब्रिटल है, बीसीसी मतलब एफसीसी डक्टाइल था ना, इस हिसाब से तो बीसीसी डक्टाइल हो जाना चाहिए, पर क्यों नहीं है? देखो माय डियर मैंने कहा था कि सिर्फ यही नहीं है, और भी फैक्टर्स डिपेंड करता है। तो हालांकि ये मानता हूं मैं number of slip system is BCC is more, but again the thing is they are not aligned, they are not aligned means they are randomly oriented, ठीक है। कोई स्लिप प्लेन, स्लिप लाइन मान लो इधर है, कोई स्लिप लाइन इधर है, मतलब एक तरफ से मोशन की टेंडेंसी इधर है, एक तरफ से मोशन की टेंडेंसी इधर है। तो आप खुद बताओ, will there be restriction here और not? The movement will be restricted, and if there is a restriction in the movement, तो अल्टीमेटली क्या होगा माय डियर, मटेरियल का स्ट्रेंथ बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? अब बात समझ गए, ये है आयरोनी, ठीक है। तो नंबर ऑफ स्लिप सिस्टम सिर्फ ज्यादा होने से नहीं होगा, अगर वो अलाइंड है प्रॉपरली तो ठीक है, लेकिन अगर वो रैंडमली ओरिएंटेड है so they arrest the motion of the dislocation, ठीक है, हमें वर्ड यूज करना चाहिए dislocation, so hence there is a decrease in the ductility and exhibit brittleness. तो इसीलिए माय डियर बीसीसी होते हैं ज्यादा brittle as compare to FCC. FCC में नंबर ऑफ स्लिप सिस्टम कम होते हैं फिर भी, ठीक है, समझे, ओके।